जैसे आप कंट्रोल टू प्रेस करेंगे तो ऊपर देखिए एरियल फॉन्ट आ चुका है और अब आप इंग्लिश में काम करना शुरू कर सकते हो। कंट्रोल वन दोबारा से प्रेस करेंगे तो हिंदी में काम करना शुरू कर सकते हैं। तो दोनों फॉन्ट को चेंज करना इतना आसान है, पहले मैंने मैक्रोज के साथ में बताया था, लेकिन अब और ईजी तरीके से ये चेंज कर सकते हो। देखो, जब आप दो भाषाओं में काम करते हो ना तो बार बार फॉन्ट बदलने में बड़ी दिक्कत होती है। देखो, एक बार अगर आपको यहाँ पे जाके एक फॉन्ट चाहिए, मानो एरियल का, और आप एरियल में लिख रहे हो, ठीक है, इसके बाद आपको तुरंत ज़रूरत पड़ती है एक हिंदी के फ़ॉन्ट की, तो आपको यहाँ पे जाओगे, उसके बाद में फिर आप हिंदी फ़ॉन्ट को सेलेक्ट करोगे। ये जैसे कृतिदेव हो गया या देवलेस हो गया, जो लोग हिंदी और इंग्लिश दोनों में काम करते हैं उनके लिए बड़ी आफत का विषय है। देखो, यहाँ से फिर आप हिंदी फ़ॉन्ट लोगे, फिर हिंदी के साथ में काम करोगे, ठीक है। और फिर से अगर आपको इंग्लिश की ज़रूरत पड़ती है तो फिर से आप ऊपर से फ़ॉन्ट चेंज करने जाओगे और फिर से हिंदी या इंग्लिश का फ़ॉन्ट सेलेक्ट करोगे और फिर काम करना शुरू करोगे। तो ये बड़ा अजीब सा प्रोसेस है बार बार फ़ॉन्ट को चेंज करना। लेकिन इस वीडियो में इतनी सिंपल टेक्निक बताने वाला हूँ कि आप सिंगल शॉर्टकट के साथ में जितने भर चाहे फ़ॉन्ट, जो आपके फेवरेट फ़ॉन्ट हों, उनको चेंज कर सकते हो। देखो, करना क्या है, आपको सबसे पहले जाना है फाइल ऑप्शन पे, यहाँ पे आपको जाना है ऑप्शन पे। अब कोई सा भी एम एस वर्ड हो आपके पास, आपको चिंता नहीं करनी है, आपको ऑप्शन ज़रूर मिल जाएगा। इस पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको जाना है कस्टमाइज रिबन के ऑप्शन पे और यहाँ पे आपको नीचे कीबोर्ड शॉर्टकट्स और कस्टमाइज का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको कैटेगरी और कमांड्स का ऑप्शन दिखाई देगा। कैटेगरी में आपको जाना है फॉन्ट पे, एफ दबाओगे आपको फॉन्ट दिख जाएगा बहुत आराम से। अब जैसे आप फॉन्ट पे जाओगे ना तो यहाँ पे आपको आपके computer में इंस्टॉल्ड सारे फॉन्ट दिख जाएंगे। तो सबसे पहले तो हम हिंदी फॉन्ट ढूंढ लेते हैं, तो हम तो हिंदी में काम करने वाले हैं ना, इसलिए हिंदी फॉन्ट बहुत ज़रूरी है। तो हिंदी फॉन्ट ढूंढ लेते हैं। तो ये आ गया हमारा हिंदी फॉन्ट कृतिदेव टेन, इसको हम सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं इसके लिए की असाइन करूँगा इस फॉन्ट के लिए, तो मैं कंट्रोल के साथ में वन प्रेस करूँगा तो यहाँ पे ये की आ गई है। अब इसको जैसे मैं असाइन कर दूंगा तो कंट्रोल वन में जैसे प्रेस करूँगा तो ये कृतिदेव टेन फॉन्ट आ जाएगा। अब इसके बाद कोई और मैं फॉन्ट ले लेता हूँ इंग्लिश का, जैसे मानो एरियल ही हम ले लेते हैं। यहाँ पे ये एरियल फॉन्ट हमको मिल गया और इसके लिए हम कंट्रोल टू को असाइन करते हैं। कंट्रोल टू पे हमने एरियल ले लिया एंड कंट्रोल वन पे हमने जो हिंदी का फॉन्ट है वो ले लिया। अब इसको यहाँ से हम क्लोज करेंगे और ओके करेंगे। अब देखिए क्या होगा, मैं इस पूरे सेक्शन को हटा देता हूँ। जैसे मैं कंट्रोल वन प्रेस करूँगा तो आप देखो कृतिदेव टेन फॉन्ट आ गया और मैं यहाँ पे कृतिदेव टेन फॉन्ट में काम करना शुरू कर देता हूँ, ठीक है।
कभी कभी ऑटो करेक्ट वाला ऑप्शन आता है, इसके लिए एक वीडियो मैंने बनाया है, ठीक है। और अब जैसे ही मैं कंट्रोल टू प्रेस करूंगा, तो जैसे आप कंट्रोल टू प्रेस करेंगे तो ऊपर देखिए एरियल फॉन्ट आ चुका है और अब आप इंग्लिश में काम करना शुरू कर सकते हो। कंट्रोल वन दोबारा से प्रेस करेंगे तो हिंदी में काम करना शुरू कर सकते हैं। तो दोनों फॉन्ट को चेंज करना इतना आसान है, पहले मैंने मैक्रोज के साथ में बताया था, लेकिन अब और ईजी तरीके से ये चेंज कर सकते हो। तो कभी-कभी एम एस वर्ड में आपको एक परेशानी और भी होती है। अब जैसे मेरा ही नाम ले लो, बहुत लंबा है और आपको एक लेटर के अंदर बार-बार मेरा नाम टाइप करना है या कोई एक बहुत बड़ा नाम है बार-बार टाइप करने की ज़रूरत पड़ रही है, तो आप कॉपी पेस्ट करके रखते हो। और ऐसे दो तीन नाम अगर बार-बार रिपीट हो रहे हैं तो उसके लिए एक बड़ा अच्छा सा ऑप्शन है कि आप उसके लिए एक कमांड बना सकते हो, शॉर्टकट की बना सकते हो, जिससे वो नाम आपको बार-बार टाइप करने की ज़रूरत ना पड़े। तो उसके लिए आपको क्या करना है, जैसे मेरे ही नाम के लिए आपको एक शॉर्टकट कमांड बनानी हो, जैसे ए बी अगर मैं टाइप करूँ तो मेरा नाम पूरा टाइप हो जाए, तो सबसे पहले तो आप नाम टाइप कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अपना नाम टाइप कर लिया, इसके बाद इसको कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको चले जाना है फाइल ऑप्शन पे, इसके बाद आपको जाना है ऑप्शन पे और यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देगा प्रूफिंग का। प्रूफिंग पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ऑटो करेक्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देख रहे हो कि मेरा नाम पहले से है abhimanyu bhardwaj, इसके आगे सिर्फ मैं ए बी लिख दूंगा, ठीक है। ए बी लिखने के बाद में यहाँ पे मैं इसको ऐड करा दूंगा। तो देखो ए बी के साथ में abhimanyu bhardwaj ऐड हो गया है। अब मैं इसको ओके करूंगा और यहाँ से ओके करूंगा। अब जब भी मैं यहाँ पे ए बी लिखूंगा और स्पेस दबाऊंगा तो आप देखो abhimanyu bhardwaj आ जाएगा। इसी तरह से अगर और भी कोई नाम आपके समझ में आता है, कोई लंबा सा नाम है ऑफिस का, अगर आपको लगता है कि ये नाम मैं बार बार रिपीट करता हूँ तो आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, आप उसका इसी तरह से एक शॉर्टकट बनाइए, स्पेस प्रेस करेंगे, वैसे ही वो नाम यहाँ पे टाइप होके आ जाएगा। ऐसे हम बहुत सारे नामों को एक के बाद एक करके टाइप कर सकते हैं। सो, आशा करता हूँ कि आज का ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। आपने कुछ ये जो ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ ये आपके काम को आसान करने के लिए है। अगर आपको my bigguide पे ये जो वीडियोस मैं लेकर आता रहता हूँ ये पसंद आते हैं तो चैनल को बगैर सब्सक्राइब किए हुए मत जाइएगा। ऐसे ही और वीडियोस आपको यूजफुल मिलते रहेंगे, ऑफिस से रिलेटेड, computer से रिलेटेड, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। मैं हमेशा आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर आता रहूँगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। क्या आपको पता है कि आप ये वीडियो देखने के बाद आप में से कोई पाँच लकी लोग अपना साढ़े सात हज़ार रुपये का फ़ायदा कर सकते हो हमारे सारे प्रीमियम पेन ड्राइव कोर्सेज पर। चलिए जल्दी से समझा देता हूँ। तो आपको करना क्या है, आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाना है, यहाँ पर आपको Join Pendrive Course का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इससे आप पहुँच जाएंगे हमारी ऑफलाइन Pendrive Course की वेबसाइट पर। यहाँ पर आपको एक Pendrive Course दिखाई देगा, A to Z computer mastery course. इस कोर्स में पूरे 19 प्रोफेशनल कोर्सेज शामिल हैं जो कि लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आपको मिलने वाले हैं, जिसके साथ आपको हमारा खूबसूरत सा ये एक्सेल मग, हमारा प्रीमियम माउस पैड जिस पर भी बहुत सारे शॉर्टकट कीज आपको प्रिंट करके मिलेंगे, एक फ्री OTG, और हमारा जो पेन ड्राइव है वो मिलेगा, जो कि आपको लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में मिलता है, जिस पर आपको कभी भी इंटरनेट की आवश्यकता नहीं होगी हमारे कोर्सेज को देखने के लिए। ये पेन ड्राइव चार डिवाइसेस पे काम कर सकता है, आपके पीसी पर, आपके मोबाइल फ़ोन पर, टैब पर और आपके एंड्रॉयड स्मार्ट टीवी पर। अब यहाँ पर इस समय अगर इस कोर्स को आप बाय करते हैं तो यहाँ पर 60% का डिस्काउंट चल रहा है, जिससे ये कोर्स आपको लगभग चार हज़ार रुपये का पड़ेगा। लेकिन अगर आप कूपन कोड यूज़ करते हैं, जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो आप में से पाँच लोगों को ये कोर्स केवल और केवल ढाई हज़ार रुपये में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको कूपन कोड यूज़ करना है double nine P C double two और इसको यहाँ पे अप्लाई कर देना है। जैसे आप कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो आप देख रहे हैं ये कोर्स आपको केवल चौबीस सौ निन्यानवे यानी पच्चीस सौ रुपये का मिलेगा। तो जो भी पांच लोग पहले ये कूपन कोड यूज़ करेंगे उनको इस कूपन कोड का फ़ायदा मिल जाएगा।